गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम रेखीय समीकरण के बारे में जानेंगे। हम पूर्व में चर तथा अचर संख्याओं के बारे में जान चुके हैं। चर संख्याएँ वे जिनका मान बदलता रहता है, जैसे x, y, z, तथा अचर संख्याएँ वे जिनका मान नहीं बदलता, जैसे एक, दो, पचास, एक सौ पाँच आदि। जितने आज हम वार्तिक प्रश्न या लिखित प्रश्न के बारे में जानेंगे। वो वो प्रश्न जिन्हें हम लिखित रूप में व्यक्त कर सकते हैं। आइए इसे एक उदाहरण से समझते हैं। किसी संख्या में सात घटाने से शेषफल तेरह आता है। इसके लिए अब हमें क्या करना, हम मान लेंगे कि वह संख्या x है और x में जब हम सात को घटाते हैं तो हमारा शेषफल तेरह आता है। अब जो सात है ये, इसको हम पक्षांतर विधि से दूसरी तरफ ले जाएँगे। जब हम इसे दूसरी तरफ ले जाएँगे तो यहाँ पे ये माइनस सात है, दूसरी तरफ जाने पे ये प्लस का सात हो जाएगा और प्लस के साथ होने पे तेरह से जब इसका योग होगा तब इसका आंसर हमारा अवशिष्ट संख्या बीस आएगी। इसी प्रकार अब हम दूसरा उदाहरण लेते हैं। किसी संख्या और नौ का गुणनफल छत्तीस होता है। अब हम फिर पिछले सवाल की तरह इसमें भी मानेंगे कि हमारी संख्या बाई है। अब हम हमारी जो समीकरण बनेगी वो होगी नौ गुणा बाई बराबर छत्तीस। अब यहाँ पे हम नौ का पक्षांतर करेंगे। अब चूँकि नौ यहाँ पे गुणा में है तो, तो ये जब दाईं तरफ जाएगा तब यह भाग में हो जाएगा और जब भाग में हो जाएगा तो जब हम छत्तीस को नौ से भाग देंगे तो हमारा आंसर आएगा चार। अब इस तालिका के बचे हुए सवाल आप अपने आप स्वयं करेंगे और इस तालिका को पूरा करेंगे अपनी अभ्यास पुस्तिका में। अभी हमने सीखा कि हम किस तरीके से किसी गणितीय कथन को हम एक समीकरण के रूप में लाएँगे और उससे अवश्य संख्या निकालेंगे। अब हम दूसरे तरीके के सवालों पर आते हैं जिसमें हम किसी समीकरण को गणितीय कथन के रूप में लिखेंगे। जैसे एक उदाहरण लेते हैं, हमने माना कि हमारी समीकरण है x plus पाँच बराबर नौ। अब यहाँ पे हम लोगों को x एक चर संख्या है जिसका मान ज्ञात करना है। तो हम क्या लिखेंगे कि किसी संख्या में, क्योंकि हमें x का मान नहीं पता है, तो हम लिखेंगे किसी संख्या में पाँच जोड़ने पर उसका मान क्या आता है। देखिए बराबर के बाद में लिखा है नौ, तो उसका योगफल कितना आता है नौ। किसी संख्या में पाँच जोड़ने पर योगफल नौ होता है। यह हमारा क्या बन गया, गणितीय कथन। इसी प्रकार तालिका बनाकर आप निम्नलिखित समीकरणों का गणितीय कथन अपनी अभ्यास पुस्तिका पर लिखेंगे। अब हम गणितीय कथन वाले एक प्रश्न को समझने की का प्रयास करते हैं। अब हम एक उदाहरण लेते हैं कि किसी संख्या के तीन गुने और बारह का योगफल बहत्तर है, वह संख्या ज्ञात करिए। अब हम क्या करेंगे, हम मान लेंगे कि अज्ञात संख्या x है, तो उसका तीन गुना हो जाएगा तीन एक्स। अब प्रश्नानुसार तीन एक्स में जब हम बारह को जोड़ेंगे तब हमारा आ, उत्तर आएगा बहत्तर। अब यहाँ पे फिर से हम क्या करेंगे, बारह का पक्षांतर करेंगे। अब बारह प्लस का है बाईं तरफ, तब वो दाईं तरफ जाएगा तब वह माइनस का हो जाएगा। अब हम बहत्तर में से जब बारह को माइनस करेंगे तब हमारा आ, आंसर आएगा साठ। अब तीन एक्स में x का पक्षांतर करेंगे या फिर दोनों पक्षों में तीन से भाग देंगे। जब हम दोनों पक्षों में तीन से भाग देंगे तो बाएं पक्ष में तीन से तीन कट जाएगा, बचेगा x, और दाएं पक्ष में तीन से जब हम साठ को भाग देंगे तब हमारा आंसर आएगा बीस। इसी प्रकार आपको गृह कार्य में अभ्यास कार्य में दिए हुए यह दोनों प्रश्नों को हल करना है।